नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BUSINESS NEWS के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
कर्ज के जाल में फंसने से बचेंगे ग्राहक, बैंकों व वित्तीय संस्थानों को आरबीआई का आदेश। और डेयरी उद्योग की कमाई में होगी 14 से 16 प्रतिशत की वृद्धि, क्रिसिल रेटिंग्स ने एक रिपोर्ट में दी जानकारी।
स्थानीय शेयर बाजारों में शुक्रवार को लगातार दूसरे दिन गिरावट आई और बीएसई सेंसेक्स 202 अंक टूटकर पैंसठ हजार अंक के स्तर से नीचे आ गया है।
वैश्विक बाजारों में नरम रुख के साथ निवेशकों की आईटी, प्रौद्योगिकी और धातु शेयरों में बिकवाली से बाजार में गिरावट आई। इसके अलावा विदेशी कोषों की पूंजी निकासी से भी निवेशकों की धारणा प्रभावित हुई। उतार चढ़ाव भरे कारोबार में 30 शेयरों पर आधारित बीएसई सेंसेक्स 202.36 अंक यानी 0.31% की गिरावट के साथ चौसठ हजार नौ सौ अड़तालीस दशमलव सड़सठ अंक पर बंद हुआ। कारोबार के दौरान एक समय यह तीन सौ छियानवे दशमलव तीन प्रतिशत अंक पर टूट गया था।
डायमंड बिजनेस का लगभग पंचानवे परसेंट से ज्यादा ट्रेंड मुंबई में होता है और इन दिनों भारतीय डायमंड बाजार में सुस्ती का माहौल है। ग्लोबल डिमांड में आई कमी से एक्सपोर्ट में आई गिरावट के बाद 30% तक सस्ते हो गए रियल डायमंड की रेट पर भी अब चिंता के बादल दिखने लगे हैं। रिलायंस इंडस्ट्रीज से अलग कर बनाई गई वित्तीय सेवा इकाई जियो फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड यानी जेएफएसएल शेयर बाजारों पर 21 अगस्त को सूचीबद्ध होगी।
एक अधिसूचना में यह जानकारी दी गई। जेएफएसएल पिछले महीने रिलायंस से अलग हुई थी और दो सौ इकसठ दशमलव पचासी रुपए मूल्य निकलने के बाद फिलहाल यह डमी के तौर पर सूचीबद्ध है, लेकिन इसमें कोई कारोबार नहीं हो रहा है। बीएसई और एनएसई पर सूचीबद्धता एफटीएसई रसेल द्वारा जेएफएसएल को अपने सूचकांकों से हटाने की योजना से एक दिन पहले निर्धारित की गई है। सूचकांक सेवा प्रदाता ने कहा है कि उसने यह निर्णय इसलिए लिया क्योंकि शेयर बाजार में अभी तक कारोबार शुरू नहीं हुआ था।
मूल्यवर्धित उत्पादों की मजबूत मांग और दूध की स्थिर खपत से वित्त वर्ष 2023 और 24 में संगठित डेयरी उद्योग के राजस्व में 14 से 16% की वृद्धि होगी। क्रिसिल रेटिंग्स ने की एक रिपोर्ट में यह जानकारी दी गई है।
क्रिसिल रेटिंग्स ने कहा है कि कच्चे दूध की आपूर्ति में सुधार के साथ कीमतों में बढ़ोतरी कम रहेगी और लाभप्रदता में 2 से 0.5% का सुधार होगा। क्रिसिल रेटिंग्स के वरिष्ठ निदेशक ने कहा है कि हमारा मानना है कि पिछले कुछ वर्षों में वीएपी में देखी गई मजबूत राजस्व वृद्धि आगे जारी रहेगी। इस वित्त वर्ष में इस खंड में 18 से 20% की वृद्धि होनी चाहिए और परिणाम स्वरूप कुल राजस्व में मूल्यवर्धित उत्पाद की हिस्सेदारी पिछले 4 वित्त वर्षों के 35% से बढ़कर 40% हो सकती है। उन्होंने कहा कि यह देखते हुए कि खुदरा और संस्थागत दोनों क्षेत्रों से मांग मजबूत बनी हुई है, वीएपी की हिस्सेदारी में वृद्धि जारी रहेगी और दूसरी ओर स्थिर मांग के कारण चालू वित्त वर्ष में दूध का राजस्व 8 से 10% बढ़ेगा।
इसके अलावा रिपोर्ट में कहा गया है कि पिछले वित्त वर्ष में कच्चे दूध की आपूर्ति में व्यवधान के कारण खुदरा दूध की कीमतों में कई बार बढ़ोतरी हुई, जिससे राजस्व 19% बढ़ गया है।
भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई ने बैंकों और अन्य वित्तीय संस्थान से कहा है कि ब्याज दरें नए सिरे से तय करने समय वे कर्ज ले चुके ग्राहकों को ब्याज की निश्चित दर चुकाने का विकल्प उपलब्ध कराए। आरबीआई ने ब्याज दर बढ़ाने के बीच लोगों को कर्ज के जाल में फंसने से बचाने के लिए यह कदम उठाया है।
रूस यूक्रेन युद्ध शुरू होने के बाद मुद्रास्फीति पर अंकुश लगाने के लिए केंद्रीय बैंक द्वारा मई 2022 से बेंचमार्क ऋण दर में बढ़ोतरी का सिलसिला शुरू हुआ था। इससे ब्याज दरें बढ़ना शुरू हुई थी। इससे ग्राहकों के कर्ज खातों पर नकारात्मक असर पड़ा था। मई 2022 से केंद्रीय बैंक ने रेपो दर में ढाई प्रतिशत की वृद्धि की थी। इससे कर्ज की मासिक किस्त ईएमआई ब्याज से कम हो गई थी, जिसके चलते मूल राशि में लगातार वृद्धि हुई थी। केंद्रीय बैंक ने शुक्रवार को जारी अधिसूचना में कहा है कि ऐसा देखने में आया है कि ब्याज दर बढ़ने पर कर्ज की अवधि या मासिक किस्त ईएमआई बढ़ा दी जाती है और ग्राहकों को इसके बारे में सही तरीके से सूचित नहीं किया जाता है और न ही उनकी सहमति ली जाती है।
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
कर्ज के जाल में फंसने से बचेंगे ग्राहक, बैंकों व वित्तीय संस्थानों को आरबीआई का आदेश। और डेयरी उद्योग की कमाई में होगी 14 से 16 प्रतिशत की वृद्धि, क्रिसिल रेटिंग्स ने एक रिपोर्ट में दी जानकारी।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ताजा खबरों के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।